नमस्कार Driver पार्टनर्स, ओए रिक्शा में आप सभी का स्वागत है। इस ट्रेनिंग वीडियो में हम ये देखेंगे कि आप ओए रिक्शा ऐप पर कैसे काम कर सकते हैं। सबसे पहले जैसे ही आप ऐप खोलेंगे तो ये स्क्रीन आपको दिखेगी, जिसमें आपको सबसे पहले हमारे ऐप में लॉगिन करना रहेगा। लॉगिन करने के दो आसान तरीके हैं। सबसे पहला, आप ऊपर दिए हुए खाली डब्बे में मोबाइल नंबर दर्ज करके लॉगिन कर सकते हैं। दूसरा, यदि आपके मोबाइल पे ट्रू कॉलर ऐप इंस्टॉल्ड है तो आप बीच में दिए गए नीले बटन पर दबा कर भी लॉगिन कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि मोबाइल नंबर दर्ज करके कैसे आप लॉगिन कर सकते हैं। तो ये मैंने अपना मोबाइल नंबर ऐड कर दिया और मैं नीचे दिए गए पीले डब्बे पर दबाता हूं। आगे बढ़े, जैसे ही मैं ये बटन दबाऊंगा तो एक छः अंकों वाला ओटीपी आपके नंबर पर आएगा। वो ओटीपी आप इस डब्बे में दर्ज करें। तो मैंने ये ओटीपी दर्ज करा जो नंबर पे आया है और आगे बढ़े पर दबाएं। नीचे एक आगे बढ़े वाला बटन है। जैसे ही आप इस बटन पे दबाएंगे तो आप हमारे ऐप में लॉगिन कर जाएंगे। सबसे पहले अब हम आपको समझाते हैं ड्यूटी चालू करें और बंद करें के बारे में। ओए पर किसी भी तरह की सवारी यानी बुकिंग लेने के लिए आपको ड्यूटी ऑन करना ज़रूरी है। यानी कि जब आप बुकिंग लेना चाहते हैं तो नीला बटन दबा दें और अगर नहीं लेना चाहते तो आप ड्यूटी बंद करके रखें। तो अभी मैं नीला बटन दबाता हूं जिससे आप ड्यूटी चालू हो जाएगी। जैसे ही आपकी ड्यूटी चालू होगी आप हमारे ऐप के होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। यहाँ पर नीचे लाल कलर का गोल बटन वापस आपको दिख रहा है जिससे आप ड्यूटी बंद कर सकते हैं। एक बार मैं फिर आपको बताता हूं कि ड्यूटी बंद कैसे करेंगे। जैसे ही आप लाल बटन पे दबाएंगे एक मैसेज आपको आएगा जो आपको पूछेगा कि आप ड्यूटी बंद करना चाहते हैं क्या, उस पर हाँ दबाएं। जैसे ही आप हाँ दबाएंगे आपकी ड्यूटी वापस बंद हो जाएगी। मैं ड्यूटी वापस चालू करता हूं और अब आपको समझाता हूं कि हमारे होम स्क्रीन पर क्या है। ओए रिक्शा पे आप दो तरह की राइड कर सकते हैं। पहली शेयर्ड राइड, जो ये ब्लैक कलर के बटन में ऊपर लिखा है शेयर्ड राइड यानी साझा सवारी, यानी कि एक चक्कर में एक ट्रिप में एक से ज़्यादा सवारी लेके जाना। दूसरा प्राइवेट सवारी, जैसे आप ये ब्लैक बटन मैंने प्राइवेट पर दबाया तो वो प्राइवेट वाला मोड आ गया है, तो प्राइवेट यानी एक सवारी। तो शेयर्ड राइड पर आप देख सकते हैं आपको पांच सीटें दिख रही है। जिस तरह से आपके रिक्शा में चार पांच लोग बैठते हैं एक चक्कर में, उसी तरह से यहाँ पर पांच सीटें बनी हुई हैं। प्राइवेट राइड में उसी तरह एक सीट बनी हुई है।
तो इस तरह से ओए रिक्शा के साथ मिलकर आप दोनों शेयर्ड और प्राइवेट सवारी ले सकते हैं। अब आते हैं और फीचर्स के बारे में। सबसे पहले साइड मेन्यू, जो ऊपर तीन रेखाओं वाला बटन आपको दिख रहा है, उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो साइड मेन्यू बार आपकी खुल जाती है, जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी जो आपको ओए के साथ काम करने में मदद करेगा। सबसे पहले प्रोफाइल। प्रोफाइल पर जब आप जाएंगे तो आपके बारे में पूर्ण जानकारी यहाँ पर आपको मिलेगी, आपका फ़ोन नंबर, किस मेट्रो स्टेशन पे काम करते हैं और आपकी गाड़ी की पूर्ण जानकारी। इसके अलावा जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ आपको रिक्शा चलाते समय या ओए रिक्शा के साथ काम करते हुए पता होनी चाहिए वो है कि आप कितने घंटे ओए के साथ काम कर रहे हैं, कितना किलोमीटर चला रहे हैं और कितनी सवारी कर रहे हैं। तो साइड मेन्यू में जाके दूसरा बटन डैशबोर्ड पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये सारी जानकारी आपको हर दिन की मिलेगी। सबसे पहले सबसे ऊपर आप तारीख चुन सकते हैं, जिस तरह से आज की तारीख अगर मैं चुनता हूं तो आज की पूर्ण जानकारी मेरे को पूरा विवरण यहाँ पर दिख जाएगा। सबसे पहले कितने किलोमीटर मैंने चलाए, कितने घंटे मैंने चलाए। तीसरे नंबर पर कुल बिजनेस मूल्य यानी कितना किराया मैंने सवारी से लिया। फिर आता है कि कितनी सवारी करी मैंने, साझा यानी प्राइवेट सवारी कितनी करी, शेयर्ड सवारी कितनी करी। तो आपको राइड समरी, ये बीच में जो राइड समरी दिख रहा है उसमें आपको इसकी पूर्ण जानकारी मिलेगी। तो ये रहा हमारा ऐप का इंट्रोडक्शन। हमारे ऐप में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको जानकर बहुत अच्छा लगेगा, पर आज के लिए इतना ही। आशा करते हैं कि आपको सभी चीज़ें अच्छे से समझ आई होगी। धन्यवाद।